नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Srikant Kumar, आप देख रहे हैं A2Z PROCESS। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों, अगर आपका आधार कार्ड बना हुआ है तो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो दोस्तों, अगर आप आधार कार्ड धारक है तो आधार कार्ड के दो सर्विस के एक्टिविटी को चेक करना बहुत ही जरूरी है। अगर ये दो सर्विस का एक्टिविटी को चेक नहीं करते हैं तो आपके साथ बहुत बड़ी बड़ी प्रॉब्लम हो सकता है, इससे आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं। तो किस प्रकार से चेक करना है और दो कौन सा सर्विस है, चलिए इस वीडियो में हम कंप्लीट बतलाने वाले हैं, इसलिए इस वीडियो को कंप्लीट देखना है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले मोबाइल या लैपटॉप का किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है। ब्राउजर में टाइप करना है UIDAI, उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबसे ऊपर में जो लिंक दिख रहा है इस लिंक पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लेना है। आधार कार्ड के ऑफिशियल पोर्टल इस प्रकार से ओपन हो जाता है, जो इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है कट, कट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब इस प्रकार से नीचे चले आना है। जैसे आप नीचे आते हैं तो यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है update demography data and check status, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार के इंटरफेस ओपन हो जाता है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है लॉगिन, लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे अपना आधार नंबर को टाइप करना है, इस कैप्चा कोड को यहाँ पे टाइप करना है, सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है, उस ओटीपी को यहाँ पे टाइप करना है। उसके बाद लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन होने के बाद कुछ इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है और आधार कार्ड का जितना भी सर्विस है इस प्रकार से यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। तो सबसे पहले इस प्रकार से नीचे चले आना है और यहाँ पे एक सर्विस देखने के लिए मिल जाता है ऑथेंटिकेशन हिस्ट्री, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाता है। तो सबसे पहले इस प्रकार से नीचे चले आना है। तो यहाँ पे एक सेलेक्ट के ऑप्शन दिख जाता है, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। फर्स्ट वाला जो ऑप्शन दिख रहा है ऑल, ऑल वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे लास्ट सिक्स मंथ का डेट को सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। कैलेंडर इस प्रकार से ओपन हो जाता है। तो चलिए यहाँ से हम सबसे पहले डेट को सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे आज का डेट को सिलेक्ट कर लेना है।
उसके बाद इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों इस प्रकार से नीचे चले आना है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है कि आपके आधार कार्ड में ओटीपी से कितना परसेंट सर्विस एक्टिवेट है। तो इस प्रकार से यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रहा है कि ओटीपी से पंचानवे परसेंट सर्विस एक्टिवेट है, बायोमेट्रिक से दो परसेंट, डेमोग्राफी से दो परसेंट, इस प्रकार से सबसे पहले यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। उसके बाद इस प्रकार से नीचे चले आना है और यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है कि आपके आधार कार्ड में कौन-कौन सा सर्विस एक्टिवेट है, किस डेट में सर्विस एक्टिवेट हुआ है, सब कुछ यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ पर आकर सही तरीके से चेक कर लेना है कि हमारे आधार कार्ड में कोई गलत सर्विस तो एक्टिवेट नहीं है। यहाँ से आपको चेक कर लेना बहुत ही जरूरी है। अगर आपके आधार कार्ड के साथ कोई गलत सर्विस एक्टिवेट है तो यहाँ पे जो आपको देखने के लिए मिल जाता है ट्रांजैक्शन आईडी, यहाँ से जो है कि आप इस सर्विस को एक्टिवेट को बंद करवा सकते हैं। क्योंकि दोस्तों अभी के डेट में इतना ज़्यादा फ्रॉड बढ़ गया है कि आपके आधार कार्ड के साथ कोई गलत सर्विस को भी एक्टिवेट करवा सकता है। तो यहाँ पर आकर इस प्रकार से चेक कर लेना है। और अगर इसे आप पीडीएफ में डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे दिख जाता है डाउनलोड पीडीएफ, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। और ये लास्ट सिक्स मंथ का 50 ट्रांजैक्शन दिखाता है, तो इस प्रकार से चेक कर लेना है। तो अगर आपके पास आधार कार्ड है तो पहला सर्विस को इस प्रकार से चेक कर लेना है। चलिए अब हम दूसरा सर्विस के बारे में बात कर लेते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले मोबाइल या लैपटॉप का किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है। ब्राउजर में टाइप करना है टैप कोप, उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबसे ऊपर में जो लिंक दिख रहा है इस लिंक पे क्लिक कर देना है। भारत सरकार के ऑफिशियल पोर्टल इस प्रकार से ओपन हो जाता है, जो इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर को टाइप करना है और यहाँ पे वही मोबाइल नंबर को टाइप करना है जो आपने आधार कार्ड के साथ लिए हैं। तो यहाँ पे मोबाइल नंबर को टाइप करना है, उसके बाद रिक्वेस्ट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है, उस ओटीपी को यहाँ पे टाइप करना है। उसके बाद वैलिडेट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद इस प्रकार से ओपन हो जाता है। जैसे आप नीचे आते हैं तो यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है कि आपने आधार आईडी से कितना सिम कार्ड लिए हैं, कितना सिम कार्ड एक्टिव है, इस प्रकार से यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए हमने आधार आईडी से दो सिम कार्ड लिए थे, जो इस प्रकार से यहाँ पे मोबाइल नंबर देखने के लिए मिल रहा है। तो यहाँ पे आपको इसलिए चेक करना जरूरी है कि अगर आपके आधार आईडी से कोई अगर बंदा आपके नाम पे सिम कार्ड अगर ले लेता है और गलत जगह अगर इस्तेमाल करता है तो फिर आपके ऊपर कार्रवाई हो सकता है। अगर यहाँ पे मानते हैं कि अगर आप ये मोबाइल नंबर को इस्तेमाल कर रहे हैं और ये मोबाइल के नंबर के बारे में आपको कुछ भी पता नहीं है, ये भी आपको पता नहीं है कि कौन मोबाइल नंबर को ये इस्तेमाल कर रहा है, अगर आपको ऐसा लगता है कि ये मोबाइल नंबर को हमने नहीं लिए तो इस मोबाइल नंबर को आप यहाँ से बंद करवा सकते हैं।
पर सभी स्टेट के लोग जो है कि यहाँ से बंद नहीं करवा सकते हैं, पर सभी स्टेट के लोग जो है कि चेक कर सकते हैं, पर कुछ स्टेट के लोग जो है कि यहाँ से ऑटोमेटिक बंद करवा सकते हैं। और यहाँ पे जितना भी स्टेट का नाम शो कर रहा है, इन सभी लोग जो हैं कि यहाँ से मोबाइल नंबर, जो गलत मोबाइल नंबर है, यहाँ से बंद करवा सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप एक आधार कार्ड धारक हैं तो ये दोनों सर्विस को आपको चेक कर लेना जरूरी है। पहला सर्विस से आपको ये चेक करना है कि हमारे आधार कार्ड के साथ कोई गलत सर्विस तो एक्टिवेट है या नहीं है, और दूसरा सर्विस से आपको चेक करना है कि हमारे आधार आईडी से कितना सिम कार्ड लिया हुआ है।